एक ऐसा अनोखा मंदिर जहां रात को कोई भी राजा या मंत्री नहीं रोग सकता एक ऐसा अनोखा मंदिर जहां से होता था पूरी दुनिया का समय निर्धारत यह मंदिर है काल चक्र के परेख बाबा महाकालेश्वर का और आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं बाबा महाकालेश्वर के रहस्यमें और चौका देने वाले तक नमस्कार इदर फिर से स्वागत है आप सभी का फांडर इंडिया की खास पेशकर्ष वे एंशेंट इ और आज की हमारी इस वीडियो में हम बाद करने जा रहे हैं घरक कि सबसे प्राची लगलियों में से उज्जैर में विराजमान महाकालेश्वर के वारे महाकालेश्वर मंदिर puedes rahas-едlar बारा बारा जोतिर लिंगों में से इस मंदिर का नाम महाकालेश्वर इसके पड़ा क्योंकि काल का मतलब होता है समय और काल का एक और शाप्दे कर्थ होता है मृत्यूर। और काल चक्र से परे हैं बाबा महाकालेश्वर। ऐसा कहा जाता है कि एक समय पर इसी जगा से पूरा विश्व का समय मानक तैर होता था और मंगल ग्रह का भी जनम इसी जगा पर होता है। बैज्ञानिकों ने इस बात की पुष्की करने के लिए जाजा करी और उनको कुछ चौका देने वाले सैंपल्स भी मिलें। महाकालेश्वर के बारे में एक चौका देने वाली बात ये है कि रात में महाकालेश्वर के पास कुई भी राजा, मंत्री, मुख्य मंत्री या प्रधान मंत्री नहीं रुख सकते। लोगों का मानना है कि अगर किसी भी राजा या मंत्री ने राद को महाकालेश्वर में रुखने की कोशिश की तो उससे उसकी सत्ता छिन जाती है क्योंकि उज्जैन के राजा सिर्फ एक ही है और वो है बाबा महाकालेश्वर कर दो कि को साव कि माने तो राजा विक्रमादेत की राज की बद से नहीं कर दो कुछ कहानियों के चलपे यह भी साप्थ हुआ है कि राजा की कारस किसी प्रदान मंत्री मुराल जी देशाई महाकालेश्वर में राद गजारे अगले हे दिन उनकी सरकार गिर पड़े इसके अलावा कर्नाटक के पूर्म मुख्य मंत्री बीयस लगी अप्पा ने भी यही किया था और कुछी दिनों में उनको अपने पत से स्टीफा देना पड़ा कुछ लोगों का मानना है कि यह सिर्व एक सईयोग की बात है और कुछ लोगों के हिसाब से यह बाबा महाकालेश्वर की चेताबनी है महाकालेश्वर में होती है भस मार दी कहा जाता है राजा चंद्र सेंच शेब के बहुत बड़े भग थे और एक बाद राजा रिपू मदन ने उन पर हमला कर दिया राजा रिपू मदन ने एक दूशन नाम के राक्षस की मदद से लोगों को प्रताडिक करना शुरू कर दिया जिसके बाद लोगों ने भगवान श्यव से मदद की गुहार लगाई। जिसके बाद भगवान श्यव दूशन का काल बन करके आए और उसको उसकी सेना सहित मार दिया। जब लोगों ने भगवान श्यव को उज्जैन में ही रह जाने को कहा तो भगवान श्यव में दूशन की राख को अपने शरीर पर मल कर वही पर महाकालेश्वर सुरूप में बस कर। कहा जाता है उसी के बात से ही बाबा महाकाल यश्वर की आर्थी शम्षान की ताजी राख सिखी जाने लगी पौरानी कथाओं की माने तो एक बार शम्षान में कोई भी चिता नहीं थी तो मंदिर के पुजारी ने अपने बेटे को मार कर उसकी ताजी राख से बाबा की आर्थी कर दें पंधित से खुश होकर ब्रगवान शिव प्रकट हो गए और उसके पुत्र को जीवन दान दे दि और पंधित से बोला कि अब से भसमार्थी कपिला गाय के गोबर से बने उपलो की राख से होगी उसी के बाद से ही बाबा महाकालिश्वर की भसमार्थी सिम, पीपल, प्लास, बढ़, अमलतास और बेर की लकडियों के साथ कपिला गाय के गोबर से बने राख से की जाने ल तुकि महिलाओं को भसमार्थी देखना मना है महाकालेश्वर जोट्य लेखपुर ब्रह्मान में अकेला ऐसा शिवलिंग है जिसका पनावत्तम दक्षर की दिशा में है जो की मृत्यू की दिशा है हम आपको बता दे कि सनातर धरम में दक्षर दिशा को मृत्यू की दिशा बोला जाता है जहां एक तरफ सारी शिवलिंगों का पनावत्तम उप्तर दिशा की तरफ होता है वहीं बाबा महाकालेश्वर का बुदक्षर दिशा की तरफ है मंदर में चमतकार तो हर देन ही होते हैं मगर एक ऐसी तस्वीर मंदर के गर्ब रेयर के CCTV में कैड हुई जिसने सब को चौका दिया सावर के महीने में बाबा महाकाल की लिंक को बेल के पत्रों से ढग दिया जाता है धगने के बाद किसी भी भग्त को बाबा के दर्शन करना अलाव मही होता है मगर मंदर के CCTV में उसी के बाद एक अध्रिश शक्ती को बाबा की पूजा करते हुए कैड किया गया कुछ लोगों को ये बात जूटी लगती है लेकिन कुछ लोगों का मानना है कि ये बात पूरता सच है रिलीस पोटो के बारे में मंदर के पुजारी ने कुछ भी बोलने से मना कर दिया लेकिन सादुमों का कहना है कि ये पोटो बिल्को सच है प्योंकि भगवान शेप की पूजा ना सिर्फ हम इनसान करते हैं बल्कि बहुत सारी अन्य शक्तियां भी हैं जो भगवान शेप की पूजा करते हैं और महाकालेश्वर की आर्टी करते वक ऐसे ही एक अद्रश शक्ति कैप्चर होगी आप हमें अपने बचार कमेंट सेक्शन में लिख करके बताईए कमेंट सेक्शन में आप हमें ऐसे ही और घटनाओं के बारे में भी बताईए जिनकी महाकालेश्वर से जोडी हैं और हम अपने इस वीडियो में उनको कवर करना भूल रहे हैं मिलती हैं आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद